आभार भारतीय रेलवे, यानी भारतीय रेलवे को धन्यवाद। और ये धन्यवाद कारपोरेट्स की तरफ से दिया जा रहा है, कंपनी की तरफ से दिया जा रहा है, क्योंकि जो Tractor देख रहे हैं, ये Tractor दक्षिण भारत से उत्तर भारत के बख्शी के तालाब तक पहुंचाए गए हैं और मैसी फर्गुसन के ये Tractor हैं। तो कहीं ना कहीं धन्यवाद दिया जा रहा है। वाकई ये धन्यवाद के काबिल काम है, क्योंकि अभी की बात करें तो सीजन में अच्छी खासी डिमांड दिख रही है और इस तरीके से ऑटोमोबाइल सेक्टर के लिए अपनी रेलों को आ, के जरिए माल को पहुंचाना ये आसान नहीं है। यहाँ पर जो आप दृश्य देख रहे हैं, ये बख्शी के तालाब में जो Goods Terminal बनाया गया है, वहाँ पर ये सामान उतारा जा रहा है। ये Tractor कर्नाटक से लाद कर लखनऊ के पास बख्शी के तालाब में पहुंचाए गए हैं और एक सौ पैंसठ टैफे फर्गुसन tractors को यहाँ पर उतारा गया है और आसपास जो जगह बनाई गई है वहाँ पर इनको रखा गया है और उसके बाद यहाँ से ये सीधा सीधा शोरूम चले गए। तो वाकई धन्यवाद का देने का जिम्मा बनता है कारपोरेट्स को। और ख़ास तौर पर अगर उपभोक्ताओं की बात करें तो उनके लिए भी ये बड़ी चीज़ है, क्योंकि उनके Tractor उनको टाइम पर मिलेंगे, यानी किसानों को जो किसानी के लिए Tractor चाहिए वो समय पर मिल पाएंगे, क्योंकि कोरोना के चलते तमाम चीज़ें उल्टा पुल्टा हो गई हैं। लेकिन भारतीय रेलवे ने पूरी कोशिश की है कि चाहे वो कारें हों, यहाँ जो कारें देख रहे हैं आप हुंडई की ढेर सारी कारें कुछ दिन पहले बख्शी के तालाब में उतारी गई थीं और वहाँ से आसपास के इलाकों के लिए सप्लाई की गई। तो कहीं ना कहीं जितनी ऑटोमोबाइल कंपनियां हैं उनके लिए रेलवे एक सहज रास्ता बनकर उभरा है, क्योंकि जो फैसिलिटी है वो भी रेलवे ने प्रोवाइड की है, क्योंकि गाड़ियों को एनएमजी रैक्स पर चढ़ाना और उससे उतारना, उसके लिए व्यवस्था करनी पड़ेगी। यहाँ देखिए किस तरीके से व्यवस्था की गई कि गाड़ी को नीचे उतारा जाए। तो ये पूरी व्यवस्था बड़ी ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि कहीं पर भी आप खड़े करके कहीं पर भी गाड़ियाँ चढ़ा देंगे, तो वो पूरे के पूरे Goods Terminal बनाए गए हैं। तो बख्शी के तालाब में जो Goods Terminal बनाया गया है उसका ज़बरदस्त उपयोग हो रहा है, क्योंकि अगर हम देखें तो लखनऊ से सीतापुर के रास्ते में ये बिल्कुल लखनऊ के पास में ही बख्शी का तालाब पड़ता है। तो इससे जहां एक तरफ तराई के लिए सप्लाई हो पाती है, तो वहीं दूसरी तरफ लखनऊ और आसपास के इलाकों के लिए जो ऑटोमोबाइल सेक्टर की तमाम चीज़ें हैं उनकी सप्लाई हो पाएगी, चाहे वो कारें हों, एसयूवी हों या tractors हों, या हम कह सकते हैं कृषि कार्य संबंधित जो उपकरण हैं उनकी भी सप्लाई यहाँ से की जा सकती है।
और जो कंपनियां हैं उनके लिए फ़ायदा ये है कि जब अगर कर्नाटक से उत्तर भारत आना हो तो अगर ट्रकों के ज़रिए ये माल आए तो काफ़ी दिन लग जाते थे, हफ्ते भर का समय लग जाता था। लेकिन अब वहाँ पर माल चढ़ाया और यहाँ जो है 36 घंटे के भीतर आप उतार लीजिए। तो रास्ते में आपका जो रखरखाव है उसके लिए परेशान नहीं होना है, कोई टूट फूट नहीं होनी है। साथ ही साथ समय कम लग रहा है और माल भाड़ा कम देना पड़ रहा है। तो ये सारी चीज़ें विन विन सिचुएशन है और शायद यही एक सबसे बड़ी वजह है कि भारतीय रेलवे के लिए ये कंपनियां आभार दे रही हैं। ख़ास तौर पर अगर किसानों की बात करें तो उनकी तरफ से भी भारतीय रेलवे को हम कह सकते हैं धन्यवाद, आभार भारतीय रेलवे।